बसंत पंचमी मुहूर्त यानी पर्व वैसा ही है जैसे अक्षय तृतीया। इस पर्व पर आप सभी प्रकार के शुभ कार्य संपन्न कर सकते हैं, यहाँ तक कि विवाह भी, विवाह, मुंडन, गृहप्रवेश, गृह प्रारंभ, विद्या प्रारंभ और तमाम चीज़ें जो भी नामकरण, अन्नप्राशन, ये सारे शुभ कार्य बिना पंडित जी से पूछे, बिना कैलेंडर में देखे सभी शुभ कार्य कर सकते हैं। भगवान श्री रामचंद्र जी इसी दिन माता शबरी से मिले थे। इस पर्व का ये भी और तमाम ऐसे कथा आते हैं। नमस्कार, मैं शारदा पांडे Asan Zindagi के इस एपिसोड में आपका स्वागत करती हूँ। जैसा कि बसंत पंचमी कब है आपको मैं बता चुकी हूँ, उदया तिथि में बसंत पंचमी शुभ है। अब मैं आपको बता रही हूँ कि बसंत पंचमी पर क्या करें क्या ना करें। तमाम हमारे यूजर पूछे हैं, व्यूअर पूछे हैं कि हमको आप बताइए कि उस तिथि में, इसके पहले भी एक वीडियो मैं दे चुकी हूँ, पूजा करके दिखाई हूँ, आप उसको ज़रूर देखें। जो भी भोग प्रसाद में बनाई हूँ उसको बनाएं। पर जो पूछे हैं कि क्या करें क्या ना करें उसके लिए वीडियो बनाई हूँ, बना रही हूँ। तो सबसे पहले बसंत पंचमी पर्व के दिन, जैसे कि वैसे तो सब नहीं करते, लेकिन जो खाते हैं बेल, बेल के तमाम मिष्ठान वगैरह बनते हैं। ठंडी है तो कोई शरबत तो नहीं पीता, लेकिन मिष्ठान खा लेते हैं, कैंडी उंडी रहता है उसको खा लेते हैं। तो सिर्फ बसंत पंचमी पर नहीं, पंचमी तिथि, जो पंचमी तिथि होती है, इस तिथि में बेल का कोई भी वस्तु खाने से, चीज़ खाने से व्यक्ति को कलंक लगता है। जैसे मैं एक वीडियो दी हूँ कि एक तिथि में कि किस तिथि में क्या खाना चाहिए क्या नहीं खाना चाहिए। जैसे नवमी के दिन लौकी नहीं खाना चाहिए, सब बताई हूँ, इसे बता रही हूँ कि पंचमी के दिन किसी भी पंचमी तिथि में बेल नहीं खाना चाहिए, व्यक्ति को कलंक लगता है। उसी प्रकार से विद्या प्रारंभ, मतलब पिछले वीडियो में भी बताई हूँ, जो हमारे नए व्यूअर हैं उनके लिए है कि विद्या प्रारंभ यानी वैसे तो ये जो बसंत पंचमी का जो समय होता है ये पढ़ाई समाप्ति की ओर रहता है, बच्चे अपने परीक्षा की तैयारी करते हैं। लेकिन जो छोटे बच्चे हैं जो पहली बार विद्या प्रारंभ माता-पिता कराना चाहते हैं तो बसंत पंचमी के दिन ही उनको लाल पेन या पीले किसी चीज़ से, हल्दी वगैरह से, किसी लकड़ी से, सफ़ेद कागज़ पर कुछ भी ओम या कुछ भी लिखवाना शुरू करके अगले साल से उनको स्कूल में डाल सकते हैं। विद्या प्रारंभ इसी दिन से कराना चाहिए। बहुत ही शुभ और बहुत सी तेज़ तर्राक दिमाग होता है बच्चों का जो इस दिन शुरू करते हैं विद्या प्रारंभ, यानी कि पढ़ाई का शुरुआत घर में छोटे बच्चे। उसी तरह से इस दिन गुरुवार के दिन बसंत पंचमी पड़ने से पर्व का महत्व बहुत ही बढ़ गया है, क्योंकि माता सरस्वती को भी पीले चीज़ बहुत पसंद है। उसी प्रकार से गुरुवार के दिन जब ये पड़ रहा है तो जो माताएं बहनें हमसे प्रश्न करें कि गुरुवार का भी व्रत करती हैं और बसंत पंचमी का भी व्रत करेंगी। तो हम अपने पंडित जी से भी पूछे थे, हम जब हम व्रत करते थे, कई व्रत निराजली के साथ साथ हमारे साप्ताहिक व्रत भी आते थे, तो उनका महात्म्य बताते थे कि अगर एक से ज़्यादा दो या तीन व्रत एक साथ पड़े तो इसका महापुण्य फल उस व्यक्ति को मिलता है, तीनों व्रत का फल। लेकिन आपको कहना पड़ता है कि हम ये भी व्रत कर रहे हैं, ये भी और ये भी। जिस व्रत का ज़्यादा महत्व हो उसी को ज़्यादा तवज्जो देना चाहिए। जैसे आप निराजली कोई व्रत कर रहे हो, उस व्रत में साप्ताहिक व्रत और जो पंद्रह पंद्रह दिन पर प्रदोष या कोई भी व्रत पड़ता है, एकादशी, कुछ भी पर्व पड़ा, सबसे पहले आप निराजली व्रत का पूरी तरह से नियम निभाओगे और सभी व्रत को बोलोगे कि हमारा ये भी व्रत है, ये भी व्रत है और ये भी व्रत है, तो सभी व्रतों का फल आपको मिलेगा और सभी देवताओं का पूजा भी करना चाहिए। जिनका मन एकाग्र नहीं होता, विशेषकर बच्चों का पढ़ने में, कि बैठे कहीं हैं उनका चित्त कहीं है। जैसे हमारे हमारे यूपी में बोलते हैं, दादी लोग बोलती थी कि मन मोर महुआ चित्त बुसौले, यानी मन खाने पीने में या कहीं घूमने में, चित्त और कहीं, तो ऐसा होता है बच्चों का। मम्मी पापा को दिखाने के लिए किताब कॉपी लिए हैं, मन उनका खेलने में ऐसे <laughs> तो इसलिए बता रही हूँ। हल्दी की गांठ का मतलब जैसे तुलसी जी का माला आता है, वैसे हल्दी का भी माला आता है मार्केट में, बहुत सस्ता में मिल जाता है। तो हल्दी से बना हुआ माला ले आए जो कि 108 मन का रहता है, मनकों में गैप रहता है वह वाला, एक साथ जो माला रहता है वो नहीं, जप करने के लिए मनके में गैप रहता है, उसको लाइए। लाने के बाद जिस बच्चे का एकाग्र मन नहीं लगता, बच्चा ही नहीं, जैसे कोई कंपटीशन एग्जाम का तैयारी कर रहा है या वैसे ही मन एकाग्र नहीं होता, कोई कोई बोलते हैं हमको पूजा में मन नहीं लगता, पूजा मैं जबरन करती हूँ या करता हूँ, मन नहीं लगता, मन मेरा और कहीं रहता है। हल्दी का माला ले आए, पीले वस्त्र पहने, हल्दी और केसर युक्त तिलक यहाँ से यहाँ तक आप लगाएं और पीले वस्त्र और पीला ही आसन जो बैठने वाला होता है और पीला ही सिर में पगड़ी, टोपी या कुछ भी चीज़ को ढक के जब हम जाप वगैरह करते हैं। अगर इस दिन चार माला, यानी थोड़ा बड़ा बड़ा होता है मन का, तो चार माला जल्दी से पूरा भी हो जाता है। चार माला आप जपें माँ सरस्वती के मंत्रों से। माँ सरस्वती जी का मंत्र है ओम ऐं सरस्वती नमः। तो इस मंत्र से आप चार माला जाप करके माँ सरस्वती से प्रार्थना करें कि हे महादेवी, हमारा मन, हम मन को जिस जगह, जिस अच्छे जगह लगाना चाहते हैं वहाँ एकाग्र होके स्थिर हो जाए और उस चीज़ को हम अच्छे से पढ़ के याद करके परीक्षा में पास हो जाए, जहाँ भी हमको मन लगाना है वहाँ हमारा मन लगे। उसके बाद पीली खीर, यानी जो हम खीर बनाते हैं वो पीली, यानी कि कभी-कभी हमारे दादी लोग पर्वों में खीर बनाती थी तो गुड़ का बनाती थी, गुड़ घर का गुड़ रहता था पहले, अब तो नहीं है, बाज़ार से लेते हैं गुड़ और मेवे और घी, ये तीन चीज़ डाल देते थे। और जो कोई भी जैसे पकवान हम अभी बाज़ार से ले आकर खाते हैं, वो स्वाद उनमें अब नहीं है जो हम घरेलू हमारी दादी लोग, हमारी सासू माँ लोग बनाते थे, उनमें स्वाद रहता था। और बहुत देसी और घरेलू चीज़, गुड़, पंचमेवा, मतलब मेवा आपको मैं बता रही हूँ, जिसमें काजू, किशमिश, सूखा नारियल और चिरौंजी, ये सब मेवा में आते हैं। जितना भी मेवा हो सके डाल के और थोड़ा सा केसर, ये खीर बना के माँ सरस्वती जी को भोग लगा के गाय, कौआ, कुत्ता, गरीब, गौरैया और ब्राह्मण को भी दान कर सकते हैं, खुद खा सकते हैं, क्योंकि गुरुवार है। इस खीर का महत्व तो इसलिए ज़्यादा होता है। और इतना बनाइए कि घर में सबको खिला दीजिए। अगर कोई अतिथि आए हैं तो उनको भी इस खीर को खिलाइए। जो ऋतु होते हैं उनमें राजा है बसंत ऋतु। इसी पर्व में जैसे कि अभी माघ मेला शुरू है प्रयागराज में, तो विशेष स्नान, शाही स्नान भी इस पर्व में होते हैं, जो कि नागा बाबा लोग रहते हैं या जो विशेष ऋषि मुनि साधु संत हैं, पहले वो स्नान करते हैं, फिर जन साधारण के लिए घाटों को खोल दिया जाता है। बसंत ऋतु में विशेष वहाँ स्नान होता है, मौनी अमावस्या में होता है, माघी पूर्णिमा में होता है और तमाम पर्व में स्नान होते हैं। तो जैसे हम वहाँ नहीं जा पाते हैं तो घर में भी अच्छी तरीके से स्नान करके, पीले वस्त्र धारण करके, पीले चंदन लगा के और पीले आसन पर बैठ के माँ सरस्वती का पूजन करें। हम पिछला वीडियो डाले हैं पूजन के लिए कि पूजन कैसा होता है। आम का बौर वगैरह जो होता है, फूल, ये सब जरूर माता को चढ़ता है, तो मिल सके तो आप चढ़ाएं। तो तमाम बहनें प्रश्न करती हैं कि वो अकेली हैं, फ्लैट में हैं, उनके पति से बोलो तो नहीं लाते हैं। तो आपके पास जो भी चीज़ें उपलब्ध हैं, श्रद्धा सबसे बड़ी चीज़ होती है। आप माता के पास हाथ जोड़ के खड़े हो जाएं, एक छोटा सा घी का दीपक जला लें, घी तो आपको मिल ही जाएगा, घर में रहता ही है। थोड़ा सा कलश रख लें, कलश में हर पूजा में बताती हूँ, तो आप माता का फोटो रखें। विशेषकर बच्चों से इस पूजा को कराएं। सरस्वती वंदना भी गाने को बोलें। जय जय हे जगदम्बे माता, एक मैं दी हूँ गा के, दुर्गा जी का आरती है, पर माँ सरस्वती जी के लिए भी गा सकते हैं। द्वार तुम्हारे जो भी आता, बिन मांगे सब कुछ पा जाता। ये सब वंदना माताओं के लिए है, सभी माताएं एक ही स्वरूप की हैं, ये वंदना भी गा सकते हैं। मैं आपको बता रही हूँ कि Basant Panchami पर क्या करें क्या ना करें। इसी तरह से मैं हमेशा बताती हूँ कि कोई भी व्यसन न करें, नशा न करें, कोई भी ऐसे कार्य न करें कि जैसे लोगों को तकलीफ पहुँचे। जैसे ये Basant Panchami पर्व वैसा ही है जैसे अक्षय तृतीया और तमाम पर्व पर हम जैसे बोलते हैं कि किया गया पुण्य दस गुना बढ़ के मिलता है, वैसे ही किया गया पाप कर्म भी का फल दंड के रूप में दस गुना होके आपको मिलेगा। जैसे आप कोई पाप किए, तो उतना ही नहीं, उसका जो पाप का दंड है वो दस गुना बढ़ के मिले। इसीलिए तमाम, उसे तो कभी भी नहीं करना चाहिए खराब काम, लेकिन इन तिथियों पर विशेषकर बचें बुरे कर्मों से। किसी को झूठा गवाही देना, किसी को प्रताड़ित करना, किसी को ऐसा बोल देना कि जीवन भर याद रखे कि आप उसको क्या गलत बोल दिए हो, झूठ बोलना, व्यसन करना, नशा करना, अत्यधिक सोना, अत्यधिक बोलना, ये सब चीज़ें इन सब पर्वों में संकल्प लेकर आप छोड़ने और त्यागने का प्रयास करें। आपका जीवन, अगर आप लोगों को सरलता से जीने देंगे, आपका जीवन भी सरल होगा। हमेशा हेकड़ी, बदमाशी, गुंडेगर्दी, ये सब चीज़ें हमेशा नहीं रहती हैं। इनका जो पाप कर्म का उदय होता है जीवन के अंत में, अर्धार्ध में, आधे जीवन के बाद, तब लोग ये सोचते हैं कि हाँ ये कितना बुरा था। मैं आपको बता रही हूँ कि आप इस सब चीज़ों से बचें। बसंत पंचमी पर क्या करें क्या ना करें, इसमें आपको मैं बता रही हूँ। जो मांस भक्षण करते हैं उनको भी मैं बोलती हूँ कि नहीं करना चाहिए। अपने जो शाकाहारी चीज़ें हैं बहुत ही स्वादिष्ट, पौष्टिक और बहुत ही जीवनदायी हैं। इसमें आपको कोई ऐसी चीज़ें नहीं रहती, तमाम चीज़ें मिलावटी रहती हैं, पर आप इनको देख के भाल के खा सकते हैं। इसी तरह से जैसे आप खाओगे, जैसे आपका मनोमस्तिष्क रहेगा, होने वाली संतान, आगे होने वाले बच्चे भी वैसे ही होंगे। तो आप आने वाली पीढ़ी के लिए अपने आप को सुधारें। इन पर्वों का जो महत्व है अपने बच्चों से बताएं, न कि सिगरेट फूकते हुए आप अपने बच्चों के सामने दिखेंगे तो आगे वो भी कुछ करेंगे तो पलट के आपको जवाब देंगे कि आप ऐसा किए थे तो हम कर रहे हैं तो क्या बुरा है। इसी प्रकार से उदाहरण के तौर पर इतिहास गवाह है कि पहले राजा महाराजा लोग कई पत्नियों को रखते थे, उसमें आपस में ही षड्यंत्र, मतभेद, लड़ाई झगड़ा राज्य के लिए सब, अगर उनके बच्चे करते थे तो बोलते थे ऐसा मत करो, तो बोलते थे आप भी किए थे। वही मैं बता रही हूँ कि आप खुद अच्छे रहो तो आगे आप किसी को समझा सकते हो अच्छे होने के लिए। उसी प्रकार से इसी दिन बसंत पंचमी के दिन ही होलिका स्थापना भी होता है, यानी जहाँ होलिका गड़ती हैं, झंडा, लाल झंडा गाड़ के होलिका जी गड़ती हैं, आज के दिन ही होलिका जी का स्थापना होता है। तो मैं आपको बताई हूँ बसंत पंचमी पर्व पर क्या करें क्या ना करें। वीडियो अच्छा लगे तो शेयर करें, लाइक करें, हमारे साथ बने रहें, देखते रहें Asan Zindagi. तब तक के लिए नमस्कार।